हेलो इबरोन स्वागत थी आप सभी का यूट्यूब चैनल और इस्टेटी में जी हैं दोश्तों आप जैसा कोश्चन कह रहे थे मैं ठीक उसी तरह का कोश्चन लिया हूँ मेरा हेडिंग है गैस गैस पर आईस देख सकते हैं यहाँ पर जेतिने में घर के महिलाए हैं पहले जो होता था चुला चोकिपर खाना बनाती थी अब बनाती है गैस पर और करती है एस तो आपके घर भी ऐसा होता होगा और आपके घर भी गैस स्लेंडर आता होगा तो gas lender जो है आता होगा और उस पर सबसीडी भी मिलता होगा देख सकते हैं सरकार ने जो gas चोराने के वज़ासे उस पर सरकार हमको सबसीडी देने लगी है और हमसे ज़्यादा पैसा लेकर और हमारे खाते में जो है सबसीडी ट्रांसफर कर देती है इस यह होता है कि जो भी य बीना टाइम बेस्ट के question को solve करते हैं question कह रहा है देख सकते हैं यदि gas cylinder 960 रुपय है मालेजे कि आप gas cylinder लेने जाते हैं और उसका दाम जो है 960 रुपया है और उस पर 5% सबसीडी दिया जाए तो 960 रुपया गैस का दाम है और उस पर हमको सबसीडी मिन रहा है सिर्फ 5% सि 5% सबसीडी दिया जाए तो कितने रुपय सबसीडी खाता में आएगा तो मालेजे कि आपके खाता में कितने रुपय सबसीडी आएगा अगर 960 रुपय में हमको 5% सबसीडी दिया जाए तो तो चलिए बीना टाइम बेस्ट के question को solve करते हैं और आपका problem दूर करते हैं तो यांपर देख सकते हैं सबसे पहले यहां पर स्लीन डर जो है 960 रुपय म्लए और यहां पर 5% का सबसीडी मिल रहा हैं तो सिलेन्डER हमको मिल रहा है कितना नौ foundation रुपय में स्लीडर मिल रहा है और उस पर छूट दिया जानी कितने का तो 5% की क्या करेंगे कि इसमें 5% सब कुना कर देंगे। क्योंकि हमको निकालना है कि कितने रूपए हमरे खाते में आएंगे, तो 960 में 5% से गुना करेंगे, क्योंकि 960 के 5% हमको निकालना है कि कितना रूपए होगा। तो चलिए बढ़ी आसान तरीका से निकलता हूँ तो 960 है तो 960 है गुना है तो गुना और 5% का मतलब होता है 5 बटे 100 यहाँ पर 5 है और यह जो परसेंटेज का चीन है परसेंटेज हटेगा तो यह जो अंक है इसके बटे में 100 लग जाएगा अब आपको simply solve कर लेना है तो यहाँ पर देख सकते हैं बटे में कुछ नहीं तो 1 है अब आपको solve कर ला तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 10 से 10ado cancel हो गया यह वाला 960 था तो यहाँ पर 1060 दो यहाँ पर 10 ओर उपर 5 आपना और यहां पर हमारा कितना बच गया तो उपर हमारे नाइटीसिक्स पानुआ करें तो आपने में अवन बार करेंगे घंड बचाहन से स्वां देंगे तो हमारे कितना हो जाएगा तो 24 के 8 और 286 तो 48 रुपई जो है हमारे खाते में सबसीडी आएगी इस जो अगर गैस हमको 960 रुपई में मिल रहा है और उस पर सबसीडी हमको सिर्फ 5% मिलेगा तो हमारे खाते में जो है आपको आशा करता हूं कि पसंद आया होगा अगर पसंद आता है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीचेगा क्यों इस चैनल पर आपका डेली यूज जो वर्क है मैं उसी तरह का वीडियो लाता हूं तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल एंड प्रेस तो बेल अप्डेर्ट